नमस्कार दोस्तों, आपका Dhanvantari Kripa Health Center में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, आज मैं बात करूंगा पैरालाइज के ऊपर और इस जो मैंने वजह खोज रखी है, इस वजह को कोई नहीं बता सकता। पैरालाइज का मरीज कितने टाइम में ठीक हो सकता है ये हम भी नहीं बता सकते। इसका कारण भी मैं इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। मैंने बहुत सारे लोगों को जो पैरालाइज के पेशेंट है ठीक किए हैं, लेकिन जैसे किसी का बाजू नहीं उठता है, इतना उठता है, ऐसे ऐसे उठाते हैं, ऐसे जो इसको कंधा होता है उसको जब भी आप पैरालाइज को कोई पेशेंट देखते हैं, आपका घर में है बाहर है, तो अगर उसको आप बाजू को उठाने को बोलेंगे तो ऐसे ऐसे खींच लेगा वो कंधे को भी, और बड़ी मुश्किल से यहाँ तक ऐसे कांपते कांपते उठा पाएगा, लेकिन कंधे को जरूर खींचेगा। इसकी वजह है दोस्तों। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अब सभी माता भाइयों बहनों से ये निवेदन रहेगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, पैरालाइज क्या करता है? पैरालाइज जो है हमारे जितने भी जॉइंट्स हैं, जितने भी जॉइंट हैं, जैसे घुटने का है, एंकल का है या ऊपर कूल्हे का है, तो जहाँ लिगामेंट्स इसको हमारे जॉइंट को कस के रखते हैं, तो लिगामेंट्स जब उसके अंदर ताकत नहीं रहेगी, उसके अंदर ब्लड सप्लाई नहीं रहेगा, ब्लड सर्कुलेशन कम होगा, तो दोस्तों जब आपकी लिगामेंट काम नहीं करते हैं तो आपके ना पाँव उठते हैं, ना टांग उठती है, ना बाजू उठता है। अब एक साधारण शब्दों में कहूँगा कि लिगामेंट्स क्या होते हैं। जैसे कि आपने कभी जेसीबी मशीन चलती हुई देखी होगी, जैसे उसके आगे उसके आगे बेलचा होता है और बेलचे से वो ऐसे उठाता है, तो क्या करते हैं, जो हाइड्रोलिक सिस्टम है, जो पाइप है, वो अंदर बाहर जाती है और जिससे वो उसको बैकेट भी कह सकते हैं, बाल्टी जिससे वो मिट्टी वगैरह उठाता है। तो उसी तरह से ये जो हमारे लिगामेंट्स हैं, ये वो हाइड्रोलिक पाइप हैं जिससे हमारे बाजू जो हैं उठते हैं या टांग उठती है। अब यहाँ एक विशेष चीज़ बोलने वाला हूँ दोस्तों, कभी भी कोई भी पैरालाइज का पेशेंट देखना आपने, किसी भी साइड का हो, लेफ्ट का हो या राइट का हो, तो यहाँ अगर आप उनकी कमीज या बनियान खुला के देखेंगे दोनों साइडों को, तो ये जो जॉइंट है कंधे और बाजू का, यहाँ से गैप होगा, यानी कि वो जॉइंट छूट चुका होगा। बहुत बड़ा पॉइंट है दोस्तों।
चाहे इस साइड का हो चाहे इस साइड का हो, हमेशा वहाँ कम से कम आपको इतना गैप मिलेगा, इससे ज़्यादा भी हो सकता है। और मरीज जब तक ठीक नहीं होगा तब तक उसका बाजू या उंगलियाँ काम नहीं करेंगी, जब तक वो गैप घटता घटता, जितना वो गैप घटता जाएगा, समझ लीजिए आपका पैरालाइज का पेशेंट जो वो ठीक होने वाला है। इसमें एक और चीज़ रहती है, उम्र की भी बात होती है। पेशेंट जो है कितना एज्ड है उसके ऊपर भी बात निर्भर होती है। और दूसरा, पैरालाइज का पेशेंट जो है वो कितने साल से पीड़ित है। और इसके लिए दोस्तों अगर फ्रेश केस है, दो तीन महीने पुराना केस है, वो जल्दी ठीक आएगा। जितना मतलब वो लेट केस अपना ट्रीटमेंट करवाता है उतना उसको लेट फ़ायदा होता है। इसमें साल, दो साल, तीन साल भी लग जाते हैं और उसमें मेहनत की ज़रूरत भी होती है। अगर कोई ठीक करना चाहे अपने घर वालों को, तब ये वीडियो उसके लिए है। अगर नहीं करना चाहते, नहीं सोचते या छोटे से टोटकों से आप इसको ठीक करना चाहते हैं तो भूल जाइए। इसके लिए दोस्तों बहुत सारी मेहनत की ज़रूरत होती है। लेकिन मैंने आपको एक बहुत बड़ा कारण बताया कि जब तक वो गैप है, कोई जितना मर्जी दावे कर दे कि मैं ठीक कर कर देता हूँ इसको, लेकिन जब तक वो जॉइंट जो है वो ऐसे टच नहीं होगा जैसे दूसरे बाजू का देखेंगे आप, वैसा नहीं आएगा, तब तक आपका हाथ नहीं उठेगा, ना आप उसको ऊपर कर सकते हैं, ना ही आपकी उंगलियां वर्क करेंगी। और एक और इसमें भेद होता है, जैसे कि पैरालाइज पेशेंट जो हैं कभी टांग उठाते हैं तो टांग को ऊपर उठाने की कोशिश करते हैं और घसीटते हुए ले जाते हैं, और वो अपर जो आपका कमर का जो कूल्हे का हिस्सा है वहाँ से भी पूरी तरह काम नहीं करता है। इस करके वो पाँव को घसीट करके, और जैसे कि मैंने बताया आपको कि कंधे को ऐसे करते हैं तो वैसे ही एक साइड से जब आगे पाँव निकालते हैं तो वैसे ही वो एक साइड से ऊपर को अपने आप को खींचते हैं। कारण वहाँ से लिगामेंट जो है वो काम नहीं कर रहा है। और एक और जो कारण होता है दोस्तों, जैसे लिगामेंट काम नहीं कर रहे होते हैं तो घुटनों में सोजिश आ जाएगी या कुछ समय के बाद जो है घुटने मुड़ना बंद हो जाते हैं। और जो आपका एंकल वाला हिस्सा है वो भी, वहाँ भी सोजिश होती है, वहाँ भी वो मूवमेंट ख़त्म हो जाती है, यानी कि आप उसको ऐसे ऐसे घुमाना चाहें पैर को तो वो नहीं घूमेगा। फुट ड्रॉप की समस्या, ये सारी दोस्तों एक बहुत बड़ी एक कलात्मक बीमारी बोल सकते हैं इसको।
लेकिन अगर कोई व्यक्ति ये सोचे कि किसी पेशेंट को देखना, मैं ये नहीं कर रहा हूँ, ये दावा नहीं कर रहा हूँ कि मैं ठीक करूँगा, मैं पेशेंट ठीक करता हूँ, लेकिन मैं आपको एक भेद बता रहा हूँ कि जब तक वो यहाँ से लिगामेंट बराबर या उस जॉइंट को बराबर नहीं करता, ये धीरे धीरे होता है, ऐसे नहीं एकदम से, या ऐसे नहीं कोई चीज़ बांध दी, कोई एक्यूप्रेशर का पॉइंट दबा दिया, वो अपने आप बराबर हो जाएगा, नहीं होता। लेकिन ये मैंने ठीक होने की निशानियाँ बताई और ना ठीक होने की भी निशानी बता दी है। तो इस स्थिति में बहुत सारे ट्रीटमेंट हैं, बहुत सारे लोगों ने भी वीडियो बताए हैं, बनाए हैं, हमने भी डाले हैं, लेकिन इसके लिए एक पेशेंट को देख करके ही या बात करके ही उसका ट्रीटमेंट किया जाता है। जैसे ब्रेन में क्लोटिंग है, उस क्लोट को भी, क्योंकि जब भी हमारी कोई भी चीज़ होती है, जैसे हम ठंडे से टच करते हैं तो हमें ब्रेन जो है वो उससे मैसेज आता है ब्रेन में कि ठंडा लग रहा है, गर्म लग रहा है, छू रहे हैं, नहीं छू रहे हैं। जैसे मैं उंगली को छू रहा हूँ तो मेरे को पता लगेगा कि मैं छू रहा हूँ, इससे स्पर्श हुआ, नहीं स्पर्श हुआ, ब्रेन को मैसेज नहीं किया। तो इसके साथ जो है ब्रेन की क्लोटिंग जो है वो भी ठीक होना बहुत ज़रूरी होती है। जब तक ब्रेन के अंदर मैसेज नहीं जाएगा, क्योंकि ये बीमारी जो है वो कई कारणों से ब्रेन से ही उत्पन्न होती है। आयुर्वेद के अंदर कुछ और कारण होते हैं थोड़े, एलोपैथी के कारण कुछ और होते हैं, लेकिन कारण तो ब्रेन से ही बनता है। तो दोस्तों मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को, बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है ये, आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।